हाई गाईज वालकम बैक आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करनेंगे आइफोन में सीरी के टॉप एट फीचर्स ट्रिक्स एंड टिप्स के बारे में आइफोन में सीरी एक बहुत ही कमाल का फीचर है और इसके कुछ हिडन फीचर्स भी है जो कि आज की इस वीडियो में आप सभी को शेर करने वाला हूँ तो यह हिडन फीचर्स आइफोन सीरी के आप डे टुडे रूटीन में भी यूज कर सकते हो और आपके लिए और ज़्यादा इजी हो जाएगा अपने आइफोन को यूज करना तो चलि उपर टैप करना है और यहां पर आपको सबसे पहले हे सीरी के आप्शन को आपने इनेबल कर देना है अगर आपके केस में हे सीरी का आप्शन ओन नहीं है तो आपको यहां पर सबसे पहले इसे ओन करना है आप अपनी सीरी को साइड बटन को प्रेस करके भी ओन कर सकते हो सिरी को से स्थ 10 भी लेंग明白 वैश सर्थ stopping अगर आप यहांसे इंगलिश इंडिया के यहांपर स्था कर्थे हो तो आप हिंदि में भी अपने सिरी सी को यूज कर सकते हो यहां पर आपको सिरी के different parts of voice को दीखने को मिल जाते हैं अब यहां पर यहांसे कोई भी a Calling mom on speaker Calling mom g mobile on speaker कुछ इस तरह से आप अपने किसी भी contact को call लगवा सकते हो अपने iPhone की Siri को यूज़ करके और आप अपने iPhone में Siri को यूज़ करके calculation भी कर सकते हो कुछ इस तरह से Hey Siri, calculate 200 plus 3000 तो यहां से आप देख सकते हो इसका result बहुत ज़दा accurate होता है और यहां पर आपको calculator का icon भी देखने को मिल जाता है और आपके Siri आपके रहे कोई भी छोटी बड़ी calculation करके देखी बस आपको यहां पर बोलना है आप अपने iPhone में Siri को use करके translate भी कर सकते हो किसी और language में जैसे कि अगर आपको किसी एक line को किसी और language में convert करना है जैसे कि तो यहां पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आप अपने iPhone में Siri को use करके किसी भी language में translation भी कर सकते हो आप अपने Siri को use करके एक reminder भी set करवा सकते हो set a reminder to pick my iPhone at 6 AM तो यहां पर आपको simply इसे pick के उपर tap कर देना है और आपका जो reminder है वो यहां पर enable हो जाता है चेंज करना है तो आप यहां से change भी कर सकते हो तो यहां पर आप आप पर चेंज के उपर tap करना है अगर आप अपने reminder को change करना जाते हो उसके time को आप अपने iPhone में Siri को use करके अपने internet connection को Wi-Fi को और यहां पर airplane mode को भी on या off करवा सकते हो कुछ इस तरह से पस आपको यहां पर बोलना है Hey Siri turn off Bluetooth तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा इसने जो है setting के अंदर जाकर आपके Bluetooth को off कर दिया है अगर आप यहां पर बोलोगे कि assessive touch को off कर दो तो वो भी off कर सकती है कुछ इस तरह से Hey Siri turn off assistive touch Hey Siri turn on assistive touch तो यहां पर कुछ इस तरह से आप अपने iPhone में Siri को और भी बढ़िया तरिके से यूज़ कर सकते हो अपने Siri को यूज़ करके सकते हो कुछ इस तरह से बस आपको बोलना है Hey Siri send WhatsApp message to कवल I'll need to access your WhatsApp data to use the app Is that okay? Yes Which one? Second one कवल What do you want to say? Hi Send the message And Do you want to send it or change it? Yes Send it Send तो यहाँ पर आपको इस तरह से अपने iPhone में Siri को यूज़ करके किसी को भी message send कर सकते हो अपने WhatsApp की application में या अपनी iMessage की official application में आप अपने iPhone में Siri को यूज़ करके weather भी check out कर सकते हो बस आपको यहाँ पर बोलना है Hey Siri What's the weather today? तो यहाँ पर आप देख सकते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इसने टॉप की उपर weather का एक widget आपको बताया है जिसमें आपको weather की information check out कर सकते हो यहाँ पर आपको पूरा accurate यहाँ पर देखने को मिलेगा बस आपको यहाँ पर tap कर देना है और आपकी यह application open हो जाती है आपके iPhone पे तो guys कुछ इस तरह से iPhone की Siri को आप और भी बड़िया थरीके से यूज़ कर सकते हो I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो please like कर देए अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करें साथ इसाथ बेल नोटिकेशन को जुरू प्रेस कर दे ताकि आपको हमारी आने वाली हर नए वीडियो के नोटिकेशन मिलती रहे तो मिलते हैं अगली वीडियो में So guys thanks for watching